सबसे पहले हेलो एबरिवन आज की इस वीडियो में हम डिसकास करेंगे अलजेवरा के माइनस यानि अलजेवरा के घटाव कैसे करते हैं तो वीडियो कंप्लीट दखना आपको अच्छे से समझ आ जाएगा तो चले वीडियो सुरू करते हैं तो यहाँ पर है पहला 6X पलस 5Y इसमें से माइनस करना है 2X माइनस 3Y को ठीक है सबसे पहले आपको धियान रखना है कि जब हम माइनस करेंगे अलजेवरा का तो सबसे पहले साइन चैंज करेंगे जो नीचे वाला sign है उसका change करेंगे मतलि उसको बदल देंगे जो minus होगा उसको plus कर देंगे जो plus होगा उसे minus कर देंगे ठीक है ये चीज़ आपको धियान रखना है जब ये sign change हो गया तब बीच वाले को भूल जाएंगे अब उपर वाले को और सबसे नीचे वाले को देखेंगे ठीक है तो यहाँ पर है plus 5y plus 3y ठीक है अब ये sign बदल गया तो plus plus क्या होता है plus होता है ति हो जाएगा 8y और यहाँ plus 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 लिख देंगे ठीक है इसका बाद है 6x minus 2x ति हो जाएगा 4x से इसका अंसर आ गया 4x plus 8y दुसरा है 7m minus 3n 7m minus 4n ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे sign बदल देंगे तो minus है तो plus कर देंगे यहाँ plus है तो minus कर देंगे अब यह minus 3n है plus 4n है तो minus plus क्या होता है minus plus minus होता है तो minus करेंगे 4 minus 3 1 end ठीक है, यहां sign किसा लगाएंगे plus का, क्योंकि plus बढ़ा बढ़ा है 4 plus में और 4 बढ़ा है 3 से, तिसलिए यहां plus लगाएंगे अब यहां M है तो M लिख देंगे अब है 7 minus 7, यह cut जाएगा और यहां 0 लिखेंगे, ठीक है क्या लिखेंगे, 0 लिख देंगे, काट कर तिसरा है minus 2x plus 8y plus 6z 2x plus 3y minus 4z इसे हमें minus करना है तो सबसे पहले sign इसका बदल देंगे minus है, तो plus plus है, तो minus यहां plus है, तो minus आप देखिए, यह plus 6z plus 4z, तो plus plus क्या होता है plus होता है, तो 6 plus 4 10z, यहां plus का sign लगा देंगे इसके बाद है plus 8y minus 3y तो plus minus क्या होता है, minus 8 minus 3, 5y यहां sign किसा लगाएंगे plus का, क्योंकि 8 बड़ा है और 8 plus में है इसके बाद है, minus 2x minus 2x, minus minus क्या होता है plus होता है, तो 2 plus 2 कितना हो जाएगा, 4x हो जाएगा sign किसा लगाएंगा, minus का लगाएंगे sign, ठीक है, minus minus plus होता है, लेकिन हम symbol minus का लगाते है यह इसका final answer होगा minus 4x plus 5y plus 10z